गाइस कोलकाता नाइट राइडर्स और पंजाब किंग्स के बीच इस आईपीएल का जो 42 मैच खेला जाएगा मतलब गाइस KKR vs PBKS के बीच जो आज का मैच होने वाला है, उसके बारे में गाइस इस वीडियो में मैं आपसे डिटेल प्रिडिक्शन करने वाला हूँ। गाइस जो अपना लास्ट मैच गया था, उस वाले मैच में अपन सभी भाइयों ने काफी अच्छी विनिंग की और जो भी गाइस मैंने आपको बताया था सेम वैसा ही हुआ। मैंने आपको बोला था ऋषभ पंत को भाई इस वाले मैच में कप्तान बना देना और बहुत सारे लोगों ने मेरा वीडियो देख के कप्तान बनाया। साथ में आपको बोला था साई सुदर्शन को भाई वाइस कप्तान बना देना क्योंकि वो इस वेन्यू पर काफी अच्छा करता है, तो वो मेरे कहने पर उन सभी भाइयों ने किया। तो अगर आपका कप्तान वाइस कप्तान अगर आपकी फैंटेसी की टीम में गाइस सटीक लग जाए ना, तो आपको विनिंग करने से कोई रोक नहीं सकता। अब गाइस आज का मैच जो है वो कोलकाता नाइट राइडर्स और पंजाब किंग्स के बीच है और ये वाला मैच खेला जाएगा केकेआर के होम ग्राउंड मतलब ईडन गार्डन में गाइस ये मैच होने वाला है और इस वाले वेन्यू पर कोलकाता नाइट राइडर्स को हराना बहुत मुश्किल काम है। अब यहाँ पर गाइस इस आईपीएल में अभी तक जितने मैचेस हुए ना, वो काफी ज्यादा हाई स्कोरिंग हुए। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि क्या आज का मैच भी सेम पिच पर खेला जाएगा जहां पे लास्ट मैच हुआ था, क्या आज का मैच भी हाई स्कोरिंग होगा, उसके बारे में बात करेंगे। साथ में अपन देखेंगे गाइस KKR vs PBKS के बीच जब भी मैच होता है तब कौन-कौन से ऐसे प्लेयर है जो परफॉर्मेंस देते हैं, उसके बारे में अपन बात करेंगे। और साथ में अपन देखेंगे ईडन गार्डन कोलकाता में कोलकाता नाइट राइडर्स और पंजाब किंग्स में से ऐसे कौन से प्लेयर है जो खास तौर से इस मैदान पर काफी अच्छा करते हैं, उनके बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे। साथ में गाइज मैं आपको venue stats, head to head stats और आपको KKR vs PBKS की प्लेइंग 11 भी बताने वाला हूं, क्योंकि गाइज न्यूज निकल के आ रही है कि आज के मैच में एक बड़ा प्लेयर है वो शायद ना खेले, कौन सा प्लेयर है उसके बारे में भी अपन देखेंगे। और गाइज अगर आप आज के मैच में ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग खेलने जा रहे हो तो गाइज आपको दो प्लेयर मैं ऐसे बताने वाला हूं जो आज के मैच में काफी अच्छा करने वाले हैं, उनको आप अपनी टीम में पक्का से रख लेना। वो कौन से प्लेयर है उसके बारे में भी बात करेंगे। अब देखिए गाइस आज के मैच में ना सबसे बड़ा कंफ्यूजन आपको कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन करने में आ रहा होगा, क्योंकि सी और वीसी के पिक आ रहे हैं, सुनील नारायण है, रसेल है, सैम करन है, तो भाई इन तीनों में से किसको बनाए, और अगर अपन तीनों को नहीं बनाते हैं तो चौथा प्लेयर कप्तान वाइस कप्तान कौन बन सकता है उसके बारे में भी अपन बात करेंगे। तो गाइज अगर आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक पूरा वॉच कर लोगे ना, तो भाई जैसे आपने लास्ट मैच में विनिंग करी है ना, धमाका किया है, वैसे ही विनिंग गाइज आप इस वाले मैच में भी कर सकते हैं। और गाइज देखिए अब है ना विनिंग करना उतना आसान नहीं है, क्योंकि गाइज जब आईपीएल स्टार्ट हुआ था ना तब नए नए मैचेस थे, प्लेयर्स के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं थी। अब प्लेयर्स के बारे में लगभग सभी को नॉलेज है। तो अगर आपको आज के मैच में विनिंग करना है तो भाई उन प्लेयर्स पे फोकस करना होगा जिन पर कम लोगों की नजर है। और अगर आप मेरा पूरा वीडियो देखोगे तो आपको उन प्लेयर्स से मैं मिला ही दूंगा और आप उनको आराम से पिक भी कर लोगे।
साथ में गाइज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, गाइज देखिए मैं हर मैच का वीडियो बनाता हूं, शाम को पांच बज के चालीस मिनट पर लाइव स्ट्रीमिंग करता हूं, बट गाइज वो उन्हीं लोगों को मिल पाता है जो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं। तो गाइज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, मेरे sure expert support YouTube channel को आप पक्का से सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा दीजिए और बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं या लाइव स्ट्रीमिंग करूं तो आपके पास नोटिफिकेशन जाए और आप मेरे साथ जुड़ जाओ। और गाइज इस वाले मैच में भी आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे है जिसकी वैल्यू पांच हजार रुपए है, जिसमें टोटल पांच लोगों को हजार रुपए मिलेंगे। कंडीशन गाइज वही सेम है, वीडियो पे लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है और इसी वीडियो में आपसे इसी मैच से रिलेटेड एक प्रश्न पूछा जाएगा। अगर आप जवाब सही दे देते हो तो आप प्राइस विन कर सकते हो। बट गाइज मैं आपको फिर से एक चीज जरूर बोलूंगा, पूरा वीडियो देख लेना लास्ट तक, क्योंकि गाइज कई प्लेयर ऐसे होते हैं जिनको आप मिस कर जाते हो बट वो काफी अच्छा करते हैं। तो कौन से प्लेयर है वो अपन देखने वाले। तो KKR versus PBKS Indian Premier League 2024 का गाइस 42 मैच जो खेला जाएगा ईडन गार्डन कोलकाता में। और ईडन गार्डन कोलकाता का गाइस पिच कैसा रहता है वो मैं आपको एक बार बता देता हूं। गाइस देखिए India में जितने भी ग्राउंड है ना उनमें सबसे बढ़िया जो पिच है ना वो ईडन गार्डन कोलकाता का माना जाता है, क्योंकि यहाँ का पिच जो होता है ना गाइस वो काली मिट्टी का बना होता है, मतलब ब्लैक सॉइल मिट्टी का बना होता है। और जो काली मिट्टी के पिच होते हैं ना गाइस उनकी एक खासियत होती है, वो बैट्समैन को भी अच्छा सपोर्ट करती है और बॉलर्स को भी अच्छा सपोर्ट करती है। तो यहां पर गाइस आप देखोगे इस वाले ग्राउंड पर आप देखिए नब्बे मैचेस हो चुके हैं, जिसमें से जिसने पहले बैटिंग की है उसने अड़तीस, जिसने सेकंड बैटिंग की उसने बावन और एवरेज स्कोर आप देखोगे तो 183 का है। तो इस वाले वेन्यू पर गाइस काफी हाई स्कोरिंग मैचेस भी होते हैं और वो चेज भी हो जाते हैं। बट इस वाले वेन्यू की एक खासियत है कि यहाँ पे बॉलर्स जो है ना वो भी थोड़े खुश रहते हैं, क्योंकि फास्ट बॉलर्स को भी मदद मिलती है और जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता जाता है, मैच प्रोग्रेस होता जाता है, तो स्पिनर्स को भी फेवर करने लग जाता है पिच। तो अगर मैं ओवरऑल गाइज आपको रिव्यू करके दूं तो आपको ये वाला पिच काफी ज्यादा बैटिंग सपोर्टिव दिखेगा। और बॉलर्स में गाइज आपको बता दूं आज के मैच में स्पिनर और फास्ट बॉलर का कॉम्बिनेशन आपको लेके चलना है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ये कॉम्बिनेशन कौन सा है, तो वही गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको कौन से बॉलर्स को आज के मैच में पिक करके चलना है जो आज के मैच में इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। साथ में गाइज KKR vs PBKS के आज के मैच के आपको टीम प्रेडिक्शन भी मैं देने वाला हूं, इसलिए गाइज अगर आप पूरा वीडियो देखोगे तो हर चीज मिल जाएगी। और गाइज जिन भी भाइयों को टॉस के बाद फाइनल टीम चाहिए तो वो मेरा Telegram channel sure expert support को ज्वाइन कर ले। कैसे ज्वाइन करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में आपको लिंक दिखेगा, टॉप पर पिन किया हुआ Sure Expert Support के नाम से, बस उस लिंक पे आपको क्लिक करना है, वो सीधा टेलीग्राम पे ले जाएगा और जाके ज्वाइन कर लेना। वहां पे आपको फाइनल टीम भी मिल जाएगी, पक्का से आप ज्वाइन कर लेना sure expert support Telegram channel.
अब देखिए गाइस इस वाले वेन्यू पर इस आईपीएल 2024 में जो मैचेस खेले गए ना, उनमें कैसा स्कोर बना है एक बार आपको दिखाता हूं। देखिए गाइस आपको बता दूं यहां पर एक मैच हुआ था 14 अप्रैल 2024 को। मैच किसके बीच था? लखनऊ सुपर जायंट्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच। लखनऊ सुपर जायंट्स ने एक सौ इकसठ बनाए, केकेआर ने एक सौ बासठ बना के मैच को विन कर लिया। इस वाले मैच में फास्ट बॉलर्स को सात विकेट मिले, स्पिनर्स को केवल दो ही विकेट मिले। इसके बाद गाइस यहां पे मैच हुआ 16 अप्रैल 2024 को। मैच किसके बीच था? कोलकाता नाइट राइडर्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच। केकेआर ने भाई 223 बनाए, राजस्थान ने 224 बना के मैच को विन कर लिया। और इस वाले मैच में पेसर्स को आठ, स्पिनर्स को पांच विकेट मिले। और आपको बता दूं इस आईपीएल का गाइस ये सबसे ज्यादा हाईएस्ट चेस था। इसमें बटलर ने भी शतक लगाया था और नारायण ने भी शतक लगाया था। बट देखने वाली बात क्या है कि फास्ट बॉलर भी विकेट निकाल गए और स्पिनर्स भी विकेट निकाल गए। इसलिए गाइस मैं कहता हूं यहाँ का पिच बहुत फाइनेस्ट पिच है। और इसके बाद 21 अप्रैल को मैच हुआ भी रिसेंटली कोलकाता नाइट राइडर्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच। ये मैच भी गाइस काफी ज्यादा हाई स्कोरिंग रहा। केकेआर ने बनाए 222, आरसीबी 221 रन बना के ऑल आउट हुई है। और इस वाले मैच में भी पेसर्स को 12 विकेट मिले, स्पिनर्स को तीन विकेट मिले। तो गाइज अगर आप यहाँ पे देखोगे तो लास्ट दोनों मैच अगर देखोगे तो 200 प्लस का स्कोर बना है। तो कहीं ना कहीं बैट्समैन और ऑलराउंडर्स को आपको ज्यादा पिक करके चलना है, वैसे ऑलराउंडर जो बैटिंग भी अच्छी कर लेते हो। और साथ में जो बॉलिंग की बात करूं तो पेसर्स थोड़े ज्यादा विकेट लेते हैं, बट स्पिनर्स का रोल भी इंपॉर्टेंट होता है। तो आज के मैच में कौन सा स्पिनर अपन पिक कर सकते हैं? क्या वरुण चक्रवर्ती अच्छा करेगा, क्या सुनील नारायण करेगा? अगर पंजाब किंग्स की तरफ से बात करें तो इनके पास भी हरप्रीत बरार है, राहुल चहर है, लिविंग स्टोन भी बॉलिंग कर लेता है। तो बड़ा कंफ्यूजन होगा आपके दिमाग में, बट गाइस आप पूरा वीडियो देखोगे सारा कंफ्यूजन मैं दूर करूंगा। बस आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो पूरा देख ले समय निकाल के, ताकि आपका लॉस ना हो मेरे भाई। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है सभी भाइयों से। अब गाइस बात आती है कोलकाता नाइट राइडर्स और पंजाब किंग्स के आज के मैच में क्या प्लेइंग 11 हो सकती है। क्या आज के मैच में शिखर धवन कमबैक करेंगे, क्या वो इंजरी से बाहर आएंगे, वो अपन देखेंगे। अगर कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग 11 की बात करूं तो फिलिप साल्ट के साथ सुनील नारायण ओपन करेगा, यही ओपनिंग कर रहा है। अब फिलिप साल्ट की जगह मुझे नहीं लगता ये गुरबाज को खिलाएंगे। गुरबाज को अभी तक एक मैच में मौका नहीं मिला, अफगानिस्तान का जबरदस्त ओपनर बैटर है। इसके अलावा Raghuvanshi, Venkatesh Iyer, Shreyas Iyer, Rinku Singh, Russell, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Varun Chakravarthy, Harshit Rana, Suyash Sharma. अब देखिए मिशेल स्टार्क को है ना टीम मौका बहुत दे रही है, पर बहुत एक्सपेंसिव हो रहा है भाई। करण शर्मा जैसा बॉलर भी इसको छक्के लगा देता है, ये बुरी कंडीशन चल रही है। तो हो सकता है आज के मैच में स्टार को बेंच पे बैठा दे, पॉसिबिलिटी है। साथ में गाइस आज के मैच में इनमें से कौन कौन से प्लेयर आपके लिए फेवरेट रहेंगे, किसको लेके चलना है वो अपन देखेंगे। अगर मैं पंजाब किंग्स की बात करूं तो अगर शिखर धवन आज के मैच में भी नहीं खेलते तो प्रभ सिमरन सिंह के साथ सैम करन ही ओपन करेंगे। सैम करन टीम के कप्तान भी है।
नंबर तीन पर रूसो, फिर जितेश शर्मा, लिविंग स्टोन, फिर शशांक सिंह, आशुतोष शर्मा, हरप्रीत सिंह, हरप्रीत बरार, हर्षल पटेल, रबाडा, अर्शदीप सिंह। अब अगर इस वाली टीम में आप देखोगे ना, इस आईपीएल में बॉलर्स काफी अच्छा कर रहे हैं, बैटिंग सेक्शन में आशुतोष शर्मा, शशांक सिंह अच्छा कर रहे हैं, पर सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है कि टॉप ऑर्डर इनका रन नहीं बना रहा, जिसमें खास तौर से प्रभ सिमरन सिंह, रूसो, जितेश शर्मा, इनके बैट से रन नहीं निकल रहे। तो हो सकता है आज के मैच में रूसो की जगह आपको वापस से जॉनी बैरिस्टो खेलते हुए दिखे, यहाँ पे कुछ बदलाव हो। साथ में गाइस आपको आगे मैं वीडियो में एक प्रश्न पूछूंगा, अगर आप उसका जवाब सही दे देते हो और अगर आपने वीडियो पे लाइक किया हुआ होगा या चैनल सब्सक्राइब किया हुआ होगा तो आप भी विनर हो सकते हो गिव अवे के। और गाइज मैं आपको आगे वीडियो में एक फाइनल टीम भी दिखाऊंगा आज के मैच की और कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन भी दिखाऊंगा, जिससे आप एक बेस्ट टीम आज के मैच की प्रिपेयर कर पाओगे। इसलिए कंप्लीट वीडियो देखिएगा, कहीं इधर उधर मत जाइएगा। अब गाइज आज के मैच में है ना, My11Circle ऐप पर एक बहुत ही अच्छा ऑफर चल रहा है। ऑफर क्या है कि गाइज यहाँ पर मेगा ग्रैंड लीग लगी होती है, आप लोगों को पता है, जिसकी वैल्यू होती है फोर्टी नाइन रुपीज। अब अगर आप मेरे लिंक से जाते हो, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में आपको लिंक दिखेगा My11Circle ऐप का, अगर आप उस लिंक से जाकर एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो और डाउनलोड करने के एक घंटे के अंदर अंदर अगर आप मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हो और आप नए यूजर हो जिन्होंने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, तो जो फोर्टी नाइन रुपीज की मेगा है ना, वो केवल आप एक रुपए में ज्वाइन कर सकते हो। मतलब आपको केवल एक रुपए देना है और आप मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइज ये बहुत ही अच्छा ऑफर है आप लोगों के लिए, जितने भी नए यूजर्स हैं उनके लिए ऑफर है। तो पक्का से गाइज फायदा उठा लेना, क्योंकि मेगा कॉन्टेस्ट अगर आप नॉर्मल जाओगे ना एज ए नॉर्मल, तो फोर्टी नाइन रुपीज की एक टीम पड़ेगी, दस टीम भी लगा दी ना तो चार सौ नब्बे जाएंगे। बट यहाँ पे दस टीम के आपको कितने देने पड़ेंगे, केवल दस रुपए। और अगर उसमें आपकी रैंक वन आ गई मेगा में, तो गाइज आपको एक करोड़ रुपए का यहाँ पे कैश प्राइज मिलेगा। आप देख सकते हैं एक करोड़ रुपए। ये तो फर्स्ट प्राइस पे है, नीचे भी बहुत सारे प्राइजेस होते हैं। और गाइज एक चीज और बता दूं, जब आप यहाँ पे डिपॉजिट करो ना My11Circle अमाउंट पे, कोई भी अमाउंट आप डिपॉजिट करते हो तो मेरा कोड जरूर डालना एक्सपर्ट तेईस, E X P E R T तेईस। एक्सपर्ट तेईस कोड डालने से आपको क्या होगा, आप जितना डिपॉजिट करोगे उसका ट्वेंटी परसेंट आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। मतलब आपने दो सौ डिपॉजिट किया तो दो सौ चालीस, पांच सौ किया तो छह सौ, हजार किया तो बारह सौ। तो पक्का से guys My11Circle ऐप पे साइन अप कर ले, डिपॉजिट कर ले और इस ऐप पे खेलिए। बढ़िया ऐप है गाइज, ट्रस्ट कर सकते हैं आप। अब आज के मैच में आपको ग्रैंड लीग की कौन सी टीम बना के डालना है वो सब मैं आगे बता दूंगा, तो पक्का से आप डाउनलोड करें। बट इस ऐप पे गाइज थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। साथ में आप मेरा टेलीग्राम Sure Expert Support जरूर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन comment पे आपको लिंक दिख जाएगा फाइनल टीम के लिए। और इस Sure Expert Support YouTube channel को भी पक्का से आप सब्सक्राइब कर लेना, नीचे सब्सक्राइब का बटन है।
अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि आज के मैच में कोलकाता और पंजाब के कौन-कौन से प्लेयर है जिनको पिक करके चलना है। तो आपको सेक्शन वाइज आपको एनालाइज करके बताऊंगा कि कौन से सेक्शन से कौन से प्लेयर को रखना है। फिर आपको कप्तान वाइस कप्तान बताऊंगा और आपको वो बॉलर्स बताऊंगा जो डेथ में बॉलिंग करेगा, पावर प्ले में बॉलिंग करेगा और प्लेयर बैटल भी बताऊंगा। तो हर एक चीज आज के मैच की क्लियर करके दूंगा। बस मैं गाइज आपसे फिर से एक एज ए छोटे भाई के नाते रिक्वेस्ट करूंगा कि लाइक गाइज पक्का से कर देना। आपका एक एक लाइक भाई को दिल से मोटिवेट करेगा, तो लाइक गाइस पक्का कर देना। तो विकेट कीपर सेक्शन में कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से फिलिप साल्ट दिखेंगे जो कि ओपन करने वाले हैं, और ईडन गार्डन कोलकाता में फिलिप साल्ट बहुत अच्छा करता है। इस मैदान पर इसने चार मैच खेले, 201 रन बना चुका है। लास्ट तीन मैचों में 48, 10, 89 और पंजाब किंग्स के अगेंस्ट दो मैच खेले, सैंतालीस रन बनाए। तो कहीं ना कहीं साल्ट काफी अच्छा करता है इस मैदान पर। पंजाब किंग्स की तरफ से जितेश शर्मा नंबर चार पे खेलेंगे। इस आईपीएल में ये बहुत ज्यादा आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है। लास्ट तीन मैचों में तेरह, नौ, उनतीस और इस मैदान पर चार मैच खेले, नब्बे रन बनाए खाली। और केकेआर के अगेंस्ट दो मैच बयालीस रन। और प्रभ सिमरन सिंह की बात कर लेते हैं जो कि ओपन करने वाला है। लास्ट मैच में गाइस जरूर ठीक ठाक बैटिंग की थी, पैंतीस रन बनाए थे, बट केकेआर के अगेंस्ट इसने तीन मैचों में केवल उनतालीस रन बनाए तेरह के एवरेज से। और इस मैदान पर चार मैच खेले, खाली अट्ठासी रन। तो यहां पर गाइस मेरे अकॉर्डिंग तो जो सबसे बढ़िया पिक है ना वो है फिलिप साल्ट। इसको तो आप पक्का रख लेना अपनी टीम में। और अगर आप एक और विकेट कीपर बैटर रखना चाहते हो तो फिर प्रभ सिमरन सिंह को रख सकते हो, क्योंकि ओपन कर रहा है तो कहीं ना कहीं एक बैटर पिक हो सकता है। बाकी मैंने अपनी फाइनल टीम में किसको रखा है वो तो मैं जब आपको फाइनल टीम इस वीडियो में दिखाऊंगा तब बता ही दूंगा कि किसको मैंने रखा है। इसके बाद गाइज यहां पे बात करते हैं बैटिंग सेक्शन की। केकेआर के पास गाइज अच्छे खासे बैटर है। अब यहाँ पे सबसे पहला नाम आता है रिंकू सिंह का। अब रिंकू सिंह का अगर आप प्रीवियस सीजन देखोगे ना तो बहुत जबरदस्त गया था। प्रीवियस सीजन में 59 के एवरेज से रन बनाए थे, बट इस सीजन में गाइस सबसे बड़ी दिक्कत हुई कि आधे मैचेस में बैटिंग नहीं आई और आधे में आई तो फिर ये जल्दी आउट हो गया। लास्ट तीन मैचों में चौबीस, बीस, नौ। इस मैदान पर एवरेज में कोई कमी नहीं है, 47 का है। पंजाब किंग्स के अगेंस्ट दो मैच खेले, पच्चीस रन बनाए। श्रेयस अय्यर जो कि कप्तान है, नंबर पांच पे खेल सकता है। लास्ट तीन मैचों में पचास, ग्यारह, अड़तीस, सत्ताईस का एवरेज है इसका पीबीकेएस के अगेंस्ट और केकेआर के अगेंस्ट <coughs> सॉरी इस मैदान पे इकतीस का एवरेज है। तो मेरे अकॉर्डिंग आज के मैच में श्रेयस अय्यर को डेफिनेटली रखना, क्योंकि भाई काफी अच्छा कर रहा है इस मैदान पे, रिकॉर्ड भी अच्छा है और कंसिस्टेंट रन बना रहा है। इसके बाद वेंकटेश अय्यर आते हैं, नंबर चार पे आपको खेलते हुए दिखेंगे। इस मैदान पर केवल सत्रह का एवरेज है, पंजाब किंग्स के अगेंस्ट उनतीस का, लास्ट तीन मैचों में सोलह, आठ, तीन। और ए रघुवंशी जो कि नंबर तीन का बैटर है, इस मैदान पर तीन मैच खेला है, केवल चालीस रन बनाए। तो यहां पर गाइस देखिए आपको चार बैटर दिख रहे हैं।
अब चार बैट्समैन में कौन कौन है? एक तो वेंकटेश अय्यर है, रिंकू सिंह है, श्रेयस अय्यर है और रघुवंशी है। तो मेरे अकॉर्डिंग देखिए श्रेयस अय्यर को तो आप पक्का लेके आइएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है। बाकी रिंकू सिंह को अगर केकेआर आज के मैच में पहले बैटिंग करे, अगर कोलकाता पहले बैटिंग करे तो रिंकू सिंह को रखिएगा, अदरवाइज नहीं। और वेंकटेश अय्यर को मत रखिएगा, उतना बेटर नहीं है। और रघुवंशी को आपकी चॉइस है, रख सकते हो या नहीं रख सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। फिर भी अगर आप रघुवंशी को लेना चाहते हो तो केकेआर सेकंड बैट करे तो आप रख सकते हो। वैसे आज के मैच में वेंकटेश अय्यर की जगह नीतीश राणा भी खेल सकते हैं, ऐसी इंफॉर्मेशन निकल के आई है, हो सकता है ये हो जाए। इसके बाद पंजाब किंग्स के बैटर्स की बात करें तो यहाँ पे रूसो, इसको कंटिन्यू मौका मिल रहा है बट पूरी तरीके से फ्लॉप हो रहा है। लास्ट मैच में नौ, उससे पहले एक, उससे पहले पांच और प्रीवियस सीजन में तीस के एवरेज से रन बनाए थे, बट ये वाला सीजन इसका अच्छा नहीं जा रहा। शशांक सिंह की बात करते हैं, लास्ट तीन मैचों में आठ, इकतालीस, नौ, इस मैदान पर एक मैच दो रन। बट गाइस इनका सबसे अच्छा जो बैटर है ना वो है आशुतोष शर्मा, जो काफी अच्छी फॉर्म में कंसिस्टेंट रन बना रहा है। लास्ट तीन मैचों में तीन इकसठ, इकतीस और हरप्रीत सिंह लास्ट दो मैचों में चौदह और तेरह। तो देखिए वैसे तो पंजाब किंग्स के सारे ही अगर मैं बैटर उठा के देखूं ना तो एक आशुतोष शर्मा को छोड़ दीजिए, बाकी सबकी फॉर्म खराब चल रही है। तो आज के मैच में अगर आपको पीबीकेएस के बैट्समैन रखने हैं तो मैं आपको बोलूंगा दो बैटर आप रख सकते हैं, एक तो आशुतोष शर्मा, एक बढ़िया पिक हो सकता है, दूसरा शशांक सिंह। बट शशांक सिंह का भी इस मैदान पे रिकॉर्ड उतना कोई खास नहीं है, वैसे ज्यादा मैच इसने इस मैदान पे खेले नहीं है, फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है। बाकी आप आशुतोष या शशांक के साथ जाइएगा, बाकी और कोई उतने बैटर नहीं है। रूसो को आप ग्रैंड लीग में रख सकते हो क्योंकि हो सकता है आज के मैच में एज ए ट्रम्प कार्ड काम कर जाए। इसके बाद गाइस देखिए ऑलराउंडर और बॉलिंग सेक्शन, यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है आज के मैच के लिए और यहीं पर ही विनिंग डिसाइड होगी आज के मैच की। केकेआर का अगर ऑलराउंडर सेक्शन देखोगे तो सबसे स्ट्रांग है क्योंकि रसेल और नारायण ये दो ऐसे प्लेयर है जो केकेआर को अपने दम पर मैच जिता रहे हैं। रसेल लास्ट मैच में तीन विकेट सत्ताईस रन, उससे पहले तेरह रन, उससे पहले एक विकेट, इस मैदान पर सैंतीस विकेट है और पंजाब किंग्स के अगेंस्ट बारह मैच पंद्रह विकेट और साथ में चार सौ आठ रन। और वहीं अगर सुनील नारायण की बात करूं तो भाई इस आईपीएल में अपनी बॉलिंग से भी गजब फॉर्म में और बैटिंग से भी गजब फॉर्म में एक अलग ही नारायण निकल के आ रहा है। लास्ट तीन मैचों में आप देखिए दस रन दो विकेट, एक सौ नौ रन दो विकेट, छह रन एक विकेट, इस मैदान पर छप्पन मैच अड़सठ विकेट और सामने वाली टीम के अगेंस्ट पंद्रह मैच तैंतीस विकेट। और यहां पर है ऑप्शन एक रमनदीप सिंह का जो काफी अच्छा हिटर है, इस मैदान पर पांच मैच नाइन्टी वन रन बनाए। अब देखिए गाइस मेरे अकॉर्डिंग या सभी भाई जो भी है सुनील नारायण और रसेल को तो रखेंगे रखेंगे, चाहे स्मॉल लीग खेल रहे हो ग्रैंड लीग। बट सबसे बड़ा यहाँ पे प्रश्न उठता है कि इन दोनों में से कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाए, रसेल को बनाए या नारायण को बनाए। ये गाइज मैं अभी आपको आगे वीडियो में जब फाइनल टीम दिखाऊंगा तब बता दूंगा किसको कप्तान और वाइस कप्तान आज के मैच में बनाना है, आप उसको बना सकते हो। और अभी भी आपने वीडियो पे लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब गाइज पक्का से कर देना, आपसे रिक्वेस्ट है।
पंजाब किंग्स के ऑलराउंडर में देखिए दो है, सैम करन और लिविंग स्टोन। ये दोनों गाइस ऐसे प्लेयर है जो पंजाब किंग्स की तरफ से इस आईपीएल में सबसे बेस्ट कर रहे हैं। चाहे पंजाब किंग्स हार रहा हो पर इनकी फॉर्म में कोई कमी नहीं है। सैम करन लास्ट तीन मैचों में 20 रन एक विकेट, छह रन दो विकेट, छह रन दो विकेट, तो तीन मैचों में पांच विकेट ले जा चुका है। और सामने वाली टीम के अगेंस्ट सात मैच चार विकेट। और वहीं अगर मैं लिविंग स्टोन की बात करूं तो लास्ट मैच में अपनी बॉलिंग से दो विकेट निकाले थे, और बट इसका रिकॉर्ड केकेआर के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है, तीन मैचों में एक भी विकेट नहीं मिला और चालीस रन बनाए। बट गाइस फिर भी मैं आपको बोलूंगा आज के मैच में चार ऑलराउंडर्स लेके आइएगा, सैम करन, लिविंग स्टोन, रसेल और नारायण, क्योंकि चारों बैटिंग करते हैं, बॉलिंग करते हैं, फील्डिंग, कैचिंग सब करते हैं, हर जगह से पॉइंट मिलेंगे। इसलिए गाइस इन चारों को आप पक्का रखिएगा अपनी टीम में। अब बात आती है गाइस बॉलिंग सेक्शन की। अब केकेआर के अगर आप बॉलर देखोगे ना तो एक दो बॉलर ऐसे हैं उनको तो आप पक्का रख लेना टीम में। एक तो है वरुण चक्रवर्ती, टीम का स्पिनर है और बहुत अच्छी फॉर्म में है, लास्ट तीन मैचों में अब तक पांच विकेट ले जा चुका है और इस मैदान पर बारह मैच सोलह विकेट है और सामने वाली टीम के अगेंस्ट सात मैच आठ विकेट है। और हर्षित राणा है गाइस यहाँ पे जो कि फास्ट बॉलर है, लास्ट दो मैचों में अब तक चार विकेट ले जा चुका है, इस मैदान पर आठ मैच ग्यारह विकेट और सामने वाली टीम के अगेंस्ट एक मैच दो विकेट। सुयश शर्मा काफी ज्यादा एक्सपेंसिव हो रहा है इस आईपीएल में, एज ए सब्स्टिट्यूट टीम के साथ जुड़ा था। और मिशेल स्टार्क भी गाइस बहुत एक्सपेंसिव होता है, विकेट जरूर मिलता है, एक विकेट मिला है। बाकी पंजाब किंग्स के अगेंस्ट थोड़ा इसका रिकॉर्ड बेटर है, चार मैचों में सात विकेट लिए। तो अगर आज के मैच में स्टार्क खेलता है तो आप रख सकते हो, क्योंकि पंजाब के अगेंस्ट रिकॉर्ड थोड़ा बेटर है और एक दो विकेट तो ये फिर भी निकाल ही लेता है, चाहे कितना ही एक्सपेंसिव हुआ हो, क्योंकि डेथ में बॉलिंग कराता है, इस वजह से इसको विकेट्स मिल जाते। और अगर मैं पंजाब किंग्स के बॉलर्स की बात करूं तो इनका बॉलिंग सेक्शन काफी स्ट्रांग है। इसमें सबसे बढ़िया पिक है रबाडा जो काफी अच्छा कर रहा है और इसका इस मैदान पर दो मैच चार विकेट, केकेआर के अगेंस्ट नौ मैच बारह विकेट और लास्ट तीन मैचों में तीन विकेट। अर्शदीप सिंह की बात करें, फास्ट बॉलर है, अभी लास्ट तीन मैचों से थोड़ी इसकी फॉर्म खराब हुई है, उतने ज्यादा विकेट्स नहीं मिल रहे, बट हर्षल पटेल काफी अच्छा कर रहा है, पर्पल कैप लीडर बोर्ड में भी टॉप पे चल रहा है, काफी अच्छी बॉलिंग कराई है। लास्ट तीन मैचों में अब तक सात विकेट ये ले जा चुका है। इस मैदान पर चार मैच तीन विकेट, सामने वाली टीम के अगेंस्ट बारह मैच तेरह विकेट। और हरप्रीत बरार को आप इस वाले मैच में भी मत रखिएगा, क्योंकि केकेआर के अगेंस्ट तीन मैच एक विकेट है और इस मैदान पर चार मैचों में केवल दो ही विकेट है। बट ये guys as a bowling backup भी हो जाता है, इस वजह से लोग बैटिंग भी कर लेता है, इस वजह से लोग रख लेते हैं। तो यहाँ पे जो बढ़िया पिक है वो है रबाडा और हर्षल पटेल। और अगर आप तीसरा भी लेना चाहते हो तो फिर आप अर्शदीप सिंह के साथ जा सकते हैं आज के मैच में।
कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से सब्सटीट्यूट इंपैक्ट प्लेयर कौन-कौन से हो सकते हैं? इसमें अंकुल सुधाकर रॉय है, मनीष पांडे है, वैभव अरोरा है और रहमुल्ला गुरबाज है। बट मुझे नहीं लगता इन चारों में से किसी को मौका मिलेगा, क्योंकि team कंटिन्यू मौका नहीं दे रही है, वो सेम इलेवन के साथ जा रही है, कोई चेंज नहीं हो रहा। पंजाब किंग्स की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर है रा-, राहुल चहर, यहाँ पे अथर्व तायडे और शिवम सिंह। अब हो सकता है आज के मैच में अथर्व तायडे को खिला लिया जाए प्रभ सिमरन सिंह की जगह, बाकी संभावना कम लग रही है। बाकी मैं लाइव स्ट्रीमिंग करूंगा जब शाम को पांच बज के चालीस मिनट पे या फिर, अ, टॉस के टाइम पे आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा, कोई अपडेट आता है तो। अब गाइस सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि आज के मैच में प्लेयर बैटल क्या होने वाली। तो प्लेयर बैटल की अगर मैं बात करूं तो श्रेयस अय्यर को थोड़ा सा हर्षल पटेल से आज के मैच में खतरा है। नौ बॉलों पे दो बार ये आउट कर चुका है और अगर राहुल चहर आज के मैच में पंजाब की तरफ से खेलता है तो श्रेयस अय्यर को मत रखिएगा, क्योंकि पंद्रह बॉलों पे तीन बार ये भी आउट कर चुका है। तो कहीं ना कहीं राहुल चहर और हर्षल पटेल दोनों के अगेंस्ट में श्रेयस अय्यर बैटर नहीं है। वेंकटेश अय्यर को भी राहुल चहर छब्बीस बॉलों में दो बार, रसेल की बात करूं सैम करन बीस बॉलों पे दो बार और हर्षल पटेल छब्बीस बॉलों पे दो बार और रबाडा नारायण को यहाँ पे तेरह बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है। तो सुनील नारायण के लिए आज के मैच में रन बनाना थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि सामने वाली team के पास एक इफेक्टिव बॉलिंग लाइनअप है जिसमें हर्षल पटेल है, रबाडा है, अर्शदीप है, तो कहीं ना कहीं आउट हो सकते हैं। बट गाइस नारायण और रसेल को इसलिए लेना पड़ेगा क्योंकि ये बॉलिंग भी करते हैं, अगर बैटिंग से फ्लॉप हो गए तो बॉलिंग से विकेट देंगे। तो रसेल नारायण को रख लेना, बट श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर अगर राहुल चहर खेलता है तो आप ड्रॉप करके चल सकते हो। ये प्लेयर बैटल है गाइस, जिसको देख लिया करो। कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से क्या आज के मैच में कोई बदलाव हो सकता है? देखिए गाइस नीतीश राणा को बैक किया जा सकता है, एक चेंजेस मुझे लग रहा है जो हो सकता है वेंकटेश अय्यर को रिप्लेस करके, बाकी यहाँ पे कोई चेंज नहीं होने वाला। पंजाब किंग्स की तरफ से देखिए यहाँ पे रूसो की जगह जॉनी बेयरस्टो को वापस बैक किया जा सकता है, क्योंकि इसका रिकॉर्ड है ना कोलकाता के अगेंस्ट बहुत अच्छा है, चौवन का एवरेज है, पांच मैचों में दो सौ पंद्रह रन है। तो अगर आज के मैच में बेयरस्टो खेलता है तो आप रख लेना, केकेआर के अगेंस्ट ये अच्छा करता है। बाकी शिखर धवन अगर फिट हो जाते हैं तो खेलेंगे, बाकी यहाँ पे कोई चेंज नहीं लग रहा। अब गाइस देखिए आज के मैच में बॉलर्स ऑलराउंडर्स है ना भर भर के हैं। अब आपको मैं ये बता देता हूं कि कौन सा बॉलर पावर प्ले में करेगा, कौन सा डेथ में करेगा और कौन सा बॉलर कितने ओवर्स डालेगा, जिससे आपके लिए इजी हो जाएगा आज के मैच में बॉलिंग बॉलर्स पिक करना। फिर मैं आपको फाइनल team दिखा दूंगा और कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन दिखा दूंगा। तो केकेआर की तरफ से अगर मैं लास्ट मैच को पकड़ूं तो हर्षित राणा ने पूरे चार ओवर कराए थे, सुनील नारायण ने चार ओवर कराए, वरुण चक्रवर्ती ने अपने चार ओवर कराए, तो बारह ओवर इन्होंने करा दिए। बाकी के जो आठ ओवर थे वो स्टार्क, रसेल और सुयश शर्मा ने मिलकर कराए और डेथ में जो कराए वो कराए स्टार्क ने, हर्षित राणा ने और वरुण चक्रवर्ती ने। तो आज के मैच में जो बैटर है वो है वरुण चक्रवर्ती, हर्षित राणा, सुनील नारायण और रसेल, ये चार प्लेयर काफी बेटर है केकेआर साइड से। पंजाब किंग्स की तरफ से रबाडा, हरप्रीत बराड़, लिविंगस्टोन इस इन्होंने कंप्लीट ओवर कराए, बाकी के कराए अर्शदीप सिंह ने, हर्षल पटेल ने, सैम करन ने, और जो डेथ में बॉलिंग कराई वो कराई अर्शदीप सिंह, हर्षल पटेल और रबाडा ने। तो आज के मैच के लिए जो बैटर है वो है रबाडा, हर्षल पटेल, अर्शदीप, यहाँ पे सैम करन और लिविंगस्टोन। और डिफरेंशियल पिक आज के मैच के हो सकते हैं अर्शदीप सिंह और हरप्रीत बराड़, क्योंकि दोनों थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, तो हो सकता है आज के मैच में फॉर्म हो जाए। तो एज ए ग्रैंड लीग आप ट्राई कर सकते हैं हरप्रीत बराड़ और अर्शदीप, अर्शदीप सिंह को। अब गाइज मैं आपको आज के मैच की दो टीम दिखाऊंगा। ये पहली टीम है, सेफ टीम है, फिर दूसरी टीम भी दिखाऊंगा, वो थोड़ी सी रिस्की हो सकती है। तो My11Circle ऐप को अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया तो पक्का से डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है। 49 की मेगा आपको एक रुपए की पड़ेगी अगर आप नए यूजर हो, पर ध्यान रखना एक घंटे के अंदर अंदर ज्वाइन करना है डाउनलोड करने के, अदरवाइज फिर वो 49 की हो जाएगी। अब पहली टीम गाइज मैंने क्या बनाई है आपको दिखा देता हूं। विकेट कीपर में रखा है फिलिप साल्ट को, यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में श्रेयस अय्यर, आशुतोष शर्मा को रखा है। ऑलराउंडर में सुनील नारायण, सैम करन, रसेल, हर्षल पटेल और लिविंगस्टोन, टोटल पांच ऑलराउंडर यहाँ पे रखे हैं। और बॉलिंग में रखा है रबाडा को, हर्षित राणा को और वरुण चक्रवर्ती को। तो ये वाली टीम काफी ज्यादा सेफ टीम मुझे लग रही है और एज ए सेफ पिक है, और इनमें वो प्लेयर ज्यादा रखे गए हैं जो अभी इस आईपीएल में जिनकी फॉर्म काफी अच्छी है। ठीक है, ये मेरी पहली टीम है। अब आपको दूसरी टीम भी दिखा देता हूं। अब दूसरी टीम में गाइस मैंने क्या करा है, दूसरी टीम में आप देखिए फिलिप साल्ट को सेम रखा है विकेट कीपर में, पर बैटिंग में मैंने आशुतोष शर्मा के साथ रघुवंशी और रिंकू सिंह को रखा है। ये दोनों guys as a trump pick है। रिंकू सिंह हो सकता है आज के मैच में अच्छा कर जाए, एज ए अच्छा रिकॉर्ड है। ऑलराउंडर में नारायण, सैम करन, रसेल यहाँ पे सेम रखे, पर यहाँ पे हर्षल पटेल और लिविंगस्टोन को ड्रॉप कर दिया। और बॉलिंग में रबाडा, हर्षित राणा और स्टार्क और अर्शदीप सिंह को रखा। तो अगर आप इस वाली टीम में देखोगे तो इस वाली टीम में स्टार्क है, अर्शदीप सिंह है एज ए डिफरेंशियल पिक है, यहाँ पे रघुवंशी और रिंकू सिंह है। तो ये चार प्लेयर डिफरेंट है, बाकी पहली वाली टीम तो बेस्ट टीम है जिसको आप यूज कर सकते हो। अब आज के मैच में अगर मैं कप्तान वाइस कप्तान की बात करूं तो तीन बैटर पिक है, सुनील नारायण, सैम करन और रसेल। अब इन तीनों में से मैं फाइनली किसको बनाऊंगा, या तो मैं टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे बता ही दूंगा, वहां पे आप एक्टिव रहना, या शाम को पांच बज के चालीस मिनट पर मैं लाइव स्ट्रीमिंग करता हूं, वहां पे आप जुड़ जाओगे तो वहां पे आपको मैं बता दूंगा। अब आज के मैच का गाइस प्रश्न भी मैं पूछ लेता हूं, जिसमें एक हजार रुपए मिलेंगे टोटल पांच लोगों को। गाइज KKR vs PBKS का जो आज का मैच है, इसमें मैन ऑफ द मैच कौन सा प्लेयर रहने वाला है, ठीक है, कौन सा प्लेयर है जो आज के मैच में मैन ऑफ द मैच रह सकता है। आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। आंसर देते समय आपको लिखना है KKR vs PBKS, जो भी आंसर है जाके दे देना, ठीक है। तो पक्का से जाके आप आंसर कर सकते हो। बाकी My11Circle ऐप पे जो 49 की मेगा है वो आप एक रुपए में ज्वाइन कर सकते हो अगर आप मेरे लिंक से जाके डाउनलोड करते हो और आप नए यूजर हो तो पक्का से ऑफर का फायदा उठा लेना।
तो KKR versus PBKS IPL match prediction detail preview guys यहीं खत्म होता है। और गाइज आप पूरे आईपीएल में काफी भाई को सपोर्ट कर रहे हो, आगे भी करते रहना, पर जाते जाते वीडियो लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब पक्का से कर देना। और गाइज मेरा वीडियो फुल इंफॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था, और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है भाइयों, नमस्कार।